वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते खालसा पंथ दे शानना मते तिहास दे विच्चों बहुत ही सुनेरी पन्ना है सरंददा फते दिवस खालसा राज दे स्थापना दाए दिहाडा बड़ी अकीदत नाल बड़ी पावना दे नाल सेख जगत बनाँद है और ए दिहाड़ा केवल सेख पंथ लई नहीं बलके हिंदोस्तान दे वास्ते वी वो दी तकदीर दे कड़नदा देन है जिस दिन साधे साथ सो साल दी हकूमत दी जड़ा पुटके पहली वार इस तर्टीदे उते एथोंदे बिशिंदियान एथोंदे मालका ने अपने राजदी हूंद स्थापत कीती तो शिरी फतेगर सहब दी तर्टीदे नाल इस जेत दा बहुत गैरा सबांद जुड़ा हुए जेने सरांद तों फतेगर सहब दक दा सफर जड़ा सी वो तै हुए स्वे मानते गैरत दा परिया हुए ये तिहासक परना है तान गुरु गोवन सिंग सच्चे पाध्षा माहराद जी दा बाबा बंदा सिंग बहादर दे नाल मिलाप बड़ा अलोकक जिया वो चैप्टर है वो दे आए है सच्चे पाध्षा दामदमा सहब दी तरकी तो जो दखन उतरे राजस्थान तो हुंदे हुए सच्चे सहब जी गुदावरी दे कनारे जाके बैठे जिथे मादो दास्ती कुटिया है जी दे कोड जिन्दगी दिये साधना है कि वो अपनी सत्या नाल अपनी हुनर नाल अपनी कला नाल लोक कांदा मखावल ओड़ान दे मंजे पल्ट दे गुरुपाच्छा जी उचेचेत और ते मादो दास्ते कोड पहुंच दे है तो मादो दास दा जड़ा पिशोकर सी और जाओरी दे नाल जुड़या हुए पुनिशर जाओरी जी एंड के दे वेच राम दे पार्द्वाज दे कारेना दा जनम हुए लश्मन दासेना दा न अंदर उस्तसान जिथे खेती करनी हो दे शिकार वी खेल दे सी जंगली इलाका पहाड़ी खेतर अक्सर लोग अपने अहार वास दे शिकार दा सहारा लेंदे सी तो लश्मन दास दे जीवन दे अंदर ए उककटणा कटधी है जो जो शिकार खेल दियां गर्ब वती हिर लश्मंदास अपराम हो गया, निराश हो गया, मौत नू इनना नेडियों तक के जिंदगी तो ही उपराम हो गये लश्मंदास, जिंदगी बोज पन लग बाई, दोखतों मन पर जननू करदा, युके लश्मंदास में इल्म हो थे, सादु आ दी मंडली पहाडी खेतर चे लंग दी सी सादु जान की दास जना दी संगत करके लश्मन दास जी राम थम्मन जो अजगाल पाकस्तान वेचा है उथे मेला लगदा सी उथे पहुंचे उथे इना नू एक नमे गुरू मिले जना दा ना राम दास सी जो थो ये चाल के फिर नासक दे कोड़ पंचवटी वाल गए उथे एक नमा होर गुरू मिले आउगड़ना थ जड़ा सादक सी सेद सी जोगी सी सो बहुत सादना कीती बहुत हाट कीता कई ना बदले लश्मन दास तो मादो दास होए कई थां बदले कई गुरू बदले कई पेस बदले पर उसारा कुछ बदल के मन ना बदलिया मन नुचैन ना आया सकून ना आया तीरज ना आया बेचैन सन ना जिन्दगी दी कोई प्राप्ती सी ना जिन्दगी दा कोई लक्ष सी तो सारी जिंदगी दी साधना दे नाल एनना कू हासल कीता सी के दूसरे दी हालत ते हसना मंजे तखते पल्टने ते अपनी ताकदा इजहार करना कल गी तर पादशा जी मादो दास दे आश्रम विच गए एदे तखते दे बैठे संगासं दे बैठे साधगुर जी दी भी हेटी करनी चाहिए ने पर गुरु सहिफ जी देख गे जो ये बाल हार गया इन्हों एसास होया मादो दासन कि ये कोई सदारन पुर्ख नहीं हान तो डाक्टर गंडा सिंग जी ते होर विदवान इतिहास कर असल चे मिकालफ तो लेके जिनने भी विदवान इतिहास करने जहां डाक्टर गंडा सिंग जी तक उस मिला अपनू लगपग एक को जे तरीके देना बियान करते है जड़ा गुरु सहीब जी ते मादो दास ते वे चोया जड़ों अंतर आत्मे मादो दास ने महसूस कीता के गुरु सहीब उते मेरा परबाव नहीं चलेगा ते इनने तसलीम कर लिया के उस अदारन पुर्ख नहीं हन गोड़ा टेक के मंजे दे कोड बैठ के पुछे आसी तुसी कौन हो गुरु सहीब जी ने जवाब देता सी जनानों तुसी जान दे हो बड़ी धीरग द्रिश्टी दे नाल अंतर त्यान होके सोच के दूंगी सोच तो बाद दूजा स्वाल सी तुसी गुरु गोबिन सिंग जी हो ते हजूर ने कहा सी अपने आपनों पुछो हकीकत वेचे जवाब सी ए मादो दास नों अंतर मुखी बनाउन वाले सन तो मादो दास जड़ा बार मुखी पटक दी होई बिरती वाला सी ए दर्शना दे नाल स्वाल जवाब दे नाल अंतर मुखी होंद है ते गुरु दे चरना ते सेरा राक्के केंद है के आज तो मैं तो अड़ा होया तो बड़ा प्यारा तक खलस अपने आपनों पेश कर दे माहराज पुछ दे तूं कौन है ते मादो दास अपनी होंद मिटा के हस्ती मिटा के नेज मिटा के के नज मैं तो अड़ा बन्दा तो बन्दा शबद अर्थन दे बै खरीद विक्या होया गुलाम गुरु साहब जी ने गालना लाया ते जननों मिटना आया उननों शैन शैन शैयां दितनी आपना अपा दिता अपना रूप दिता महराज ने जो आप पारपन कीता मादो दास ने साथ गुरु जी ने खंडे दी पाहल दे के इतिहास कहनदा है कि नाम पाई गुरु बख्ष सेंग रखिया पर मादो दास जो पाई गुरु बख्ष सेंग साज़ दे या ये सफर जड़ा सी एक दौर उत्थंदा की भी होनदा है ये शैनशा होने पड़ दे है राज स्थापत कर दे है दुनिया चोक दी है हाकम चोक देने पर किते भी पाई गुरु बख्ष सेंग आपना नेज नहीं जनों दे जदों भी आपने आपनों पेश कर देने ओ गुरु दा बंदा खवा के गुरु दा मुलक खरीद्या होया गुला खवा के मान मैसूस कर दे है तो सचे बादशा महराज जी तानगुरु गोविन सिंग जी मादो दास नों गुरु का बंदा बना के ककार बख्ष देने अपने पथे विचो पांज तीर बख्ष देया गुरु साहिब जी अपने कमर कसे दी अपने गातरे दी किरपान बख्ष देया पाई बाद सिंग बिनोज सिंग कान सिंग रान सिंग ते दया सिंग जी एक तरह दी उस वकत जदो आसी सारी कटना नों ब्रीकी नड़ वेख देयां ते गुरु गोवन सिंग महराज जी बाबा बंदा सिंग बहादर नों एक सिक सल्तनत दा शैनशा बना देने 1778 दे से मिलाप दे वेच जड़ा गुदावरी दे कना रेते होया पांच सलाकार जड़े सनो वजीर सन पाईबाद सिंग बनोज सिंग कान सिंग रान सिंग दया सिंग जी वी सिंगां दा जथा इस बादशादी फाज सी क्योंके गुरु साहब जी पेच पन्च पत्थे दे पंच तीरा जै किरपान दे नल नल बाबाबन सिंग भादर नों एक निशान से दे नगारा बख्श दिया है उन नगारा ते निशान सहब एक सल्टनत दा परतीक है, एक अजाध हस्ती दा परतीक है, एक स्वै मान ते अड़री होद दा परतीक है। तपड़ा देके नाल जडी सब तो वड़ी बक्षिश कर दिया हो है, एक टारगट एक निशाना, एक मिशन, कि वो मिशन है जलम दिया मैं बहुत जरूरी समजन दी थी लोट मैं बेंती करांगा के कई वर साड़ी जड़ी सोच है उँर नेजो तक सीमत हुने ए मैसूस कर दी है कि बंदा सिंग जी नो साथ गुर जी ने सेब जा दे आन दी शीह दी दा बदला लेन दी पे जिया सिखी दे अंदर बदले दी पावना वास्ते कोई जगा नहीं है सेख दा एक मिशन है सेब जा दे नामी शीह दे आपा एक कडिली स्पोज कर लिए फिर भी ये निशाना सी जुलमदियां जणा पुटनियां दुस्ट सबन को मूल उपारन ते तर्मका जैकार करना सो इनू बदले दी रंगत नहीं दिती जा सकती ये निशाना एक मकसद है ते सदाई सेख इस मकसद वास्ते जूजदा रहेगा के संसार तो जुलमदा खत्म होए पापदा नास होए ते थे सार आरयानुए कहले मीराज बेगम पुरे वाला जैते कोई दोखान दो संतापना होए उधी स्थापना होए एस एकनू मिशन देता जड़ा बाबा बंदा सिंग बहादर गुई गुरु गवण सिंग सच्चे बाबा बंदा सिंग बहादर जी निस्चा ते विश्वाश लेके साड़े साथ सो साल दी हकूमत दे नाल टक्कर लेनी है ते कोड़ वी सिंगां दा जथा है फाउज है पांच सला कारने सिंग जना दे अंदर गुरु दा बास है निशान सहिब है जड़ी अपनी सल्तनत दा परतीक है नगारा है जड़ा जलम नु वंगार पांदा परतीक है सो किते भी किंतू नहीं है के जेसा खूमत नाल टक्कर लेन चले है उदे कोलते हाथी कोड़े फोजां किले तोपा रहे किले जंबूरे किने ने गिनती कोई नी पर एक प्रुसा है के गुरु सहीब जीदा जलम नाश करन वास दे एक दरता दे नाल बाबा बंदा सिंग भादर दखन तो पंजाब वाल नु तुर दे है दिली दे नेड़े पांच के वग अपनी चाल नु मठ्या कर दे है सिंगां दे दाले कठे कर दे है गुरु सहीब जीदा ओटा एक आसरा लेके अरदास कर दे ह सित्मा दिया जडिया नगरिया सी सड़ा समाना कपूरी आदक पहला इना नु सार कर दे है उन सड़ाए दे उटे उचेचे ता उरते हलाए इसले ही सी के सड़ाए दा वासी इसमान खान जड़ा सी उनने खुदा परस्त फकीर पीर बुदू शा जी जना दा असलियत नाम प पीर बुदू शा जी ने अपने पुत्तर जिगर दे टुकड़े पंगानी दे योद वेच गुरु सहब जी दे चर्ना तो निशावर कीते सी यह हकीकत है कि गुरु सहब जी दा विरोध किसे फिरके नाल नहीं है जुलम दे वरोध है तो ओ पीर बुदू शा जी ने नाल ह अकमानों दान्ड देता ते फिर बारा मई सतारा सो दासनूं खालसा फोजां माजे मालवे द्वाबे दे सारे सिंगानों कठियां करके बंदा सिंग बहादर दी अगवाई च चपड़ चिडी दे मैदान दे वेच जड़ा महाली एंटर हुंदियां लंडरां दे कोल बहुत खूबसूरत अस्थान जड़ा है यादगार बनी हुई है उस अस्थान ते गुरुकार बड़ा प्यारा शिशोबत है श्रम्नी गुर्दारा परबंद के मेटी सचज्जा परबंद का रही है उस अस्थान दा नाम फते जंग जड़ा हो सेक संगतां विच पर चलता है तो उस जगह दिए गया गाच जांग होई वजि दे अन्त होई शिंगा ने मिरतक शीरण हो शीयदा दे शीरण शीरण संभाल लेा उते फिर 14 मैं खाल साफ हो जाएं जाएं जानी सी उस सराइनदावाल कूझ कर दिया है सराइनदा किला बहुत मजबूत सी और दिली ते लहार बिलकुल दर्मयान सेरे हिंदे इनों क्या जांदा सी हिंदोस्तान दा च्रुमनी शैर सी और हकीकत या कि दिली दे बराबर दी ताकत राख़दा सी बहुत वड़ा मुगलिया हकुमत दा गाड सी केंदर सी तो बड़ी मजबूत किला बंदी सी तो पांदा केरा सी बड़ा मच उसस्थान तते जड़ा जिते आज शी दी बुंगा श्रोबत शीर गंज शैब उते शेहजार सिंगह दा सशकार हुए और यह जान खान खेंदे वेले सी जांवजीदे वेले सी जदों भी सरांदत्य सिंगह निया हमला करना हिंदा सी पांवयों खेतां जा काम करते क्रस संन ओवी जुचन वास्ते पाज़के हैं थी कि जे स्रहांद स्व inaugขendra शही रहूं थे सैथ जाला कि नियुकाषच घड़े हुआए खड़े हुआघ है दालने चैप पढ़ची लिए मैदान वेच पाईबाज सिंग पाईफधे सिंग जी इन्हाने वजीदे सो दिया जिशोदा मैईनु, स्टारंसोदासनु, सित्मा दी नगरी दीच, जुलमा दी नगरी च, जड़ जुलमी राज दे किंग्रे सी, असमानी शुन दे, जनम दे कल्स असमानु गुरूर हंकार दे नाल चीर दे नजनम दे सी, उनने मिटी च मलाके, आजवी यो टिबे, आजवी ते मजूद है उस जगा दे खाल सी परचम हर साल चुलत है उसे जाहो जलाल दे नाल चपड़ चीडितों हाथियां कोड़ियां ते फते मार चूंदा सी परे जिते शरोमनी गुर्दरा परबंद कमेटी सरकार दा जां रोगियां दा जड़ा सहयोग कर रही है दोख बंडा रह नगर की तर नहीं कड़िया जा रही है पर खाल सी परचम जड़ार दास करके उना शहीदानों योद्यानों चेते करके खाल सा राज दी हूं अदधा परतीक इस स्थान ते जिते दुनिया दे विच पहली वार शिरीफतेगर सहीब खाल सा राज था पतोया वो दी याद वेखन गिया ये थे बाबा बाज सिंग जीनों गवर्नर लाया गया ये थे सल्तनत काइम होई ये थे फैसले होन लगे आजवी सरहांद दे चुगिर्दे बारां बारां पंदरां पंदरां को वेच बहुत सारिया मस्जदां खड़िया ने मुरिंडा रोड उते शिरीफते गर सहब दे बिलकुल नजदी रोजा शरीफ है और दरजनानी सैकडे मस्जदां जड़िया पुरानिया ने और मजूद ने जड़िया इस गल्दी गवाही पर दिया है के पामे सिंगां दे अंदर बड़ा जनून सी जुलम दे वरोद और खासकर के मजलूमा दी शहादत सह दाबता बड़े कमाल दा है जी दा लाड़कदी भी खालसा फोजा नहीं शहड़ दिया सेंग नहीं शहड़ दे ऐसलिए जुलम दे नाल टककर सी किसे इसलामक तार्मक स्थान दी कोई नरादरी कोई एक एक ताकन वाजता का पान ओ बिल्ड़िगां वेखने है खरोच नही वजीदे दे कार्नु मलिया मेड कीता उस कार्दे बिल्कुल सामने मसीद जड़ी से अज भी मजूद है उदी एक एक ताक दा नुकसान जड़ा खालसा फोजा नहीं कीता ये जाबता भी है सिंगां दा दी दूसरा एक सिदानत भी है कि किसे फिर के मजब जाता रम्दा वर बहादर ने अपना नानी जनाया जड़ी करंसी जारी कीती खालसा राज दी एक खर सन सिक्का जादबर हर दो आलम तेग नानक वहबस्त जड़ी मोर लाई जान दी जड़ा पत्तर लिखे जान दी फुर्मान जारी हुंदे खालसा राज बलू ओदे किते भी नहीं लिखिया बन्दा सिंग दा राजा दे ते सी देगो तेगो फते नुसरत बेदरंग याफट अजनानक गुरुगो बिन सिंग तो एजड़ी जड़ी गल्ला ने बाबा बन्दा सिंग बहादर दी निमरता दा परतीक ने उना गदिया लाके बैठे ना उना ने अपना आप जनाया उन देगम पुरे दे तसवर वाड़ा राज जड़ा सिंग उना काइम कीता ते अन्त गुर्दास नंगल दी गड़ी दे विच्चों लंबे के रे तो बाद गिरिफतार होके 1716 दे विच दिली दे विच बाबा बन्दा सिंग बहादर नू उना दे साथिया समेथ परवार कीता गया, तो ओ जड़ा जजबा सी, गुरू सहिफ जी दा, ठापडा सी, गुरू नो स्मर्पन पावना सी, सेखडा निस्चा सी जड़ा के गुरू अंग संग है, ओस निस्चे दा परतीक है, ओस स्वय मान गेर्ट दा परतीक है, जिलम दे नाश नू दुनिया दे ते एक सुनेहे वज़ों भी सेख़दा टारगट की है, निशाना की है, तो इस तर्थी ने पहली वार अजाद राजविख्या, बड़ी जरूरत है कि अपने बच्चेया नो, पूरे हिंदोस्तान वासिया नो, इस स्वै मानदा एसास कराऊन ली, कि मुगली राज़दा अंत केने की किता, उदा इतिहास सारे हिंदोस्तान चे पढ़ाया जाए, बाद किस्मत ही है कि एदी चर्चा विशा पदर ते नहीं हुंदी, हार यां हुई यां जंगां दे इतिहास पढ़ाया जान देने, जम मुगलां दे गठ जोड़ दे नाल जड़ियां कीती है, जंगां ने उना सिहास्ट्री पदर ते सेखते मनाई रहने दुनियां पर कटोगाटर पार्त विचे राश्ट्री पदर देते सरकारी तार देते के में एत्वादेशियां दे राजनों खतम करके एत्वादे लोकां दा राजश्था पर इकांसी वादा जिकर हुए, तो बहुत मबार्क द्रुस्ती होवे शांती होवे कोवेड़ा अंत होवे ते जाहो जलाल दे नाल चारदी कलाचे दिहाड़े फिर मनाई जान वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फद्दे